Hello students, how are you? I hope you all will be fine. Welcome to my YouTube channel किरन पुनिया. Let's start our study with smiley face and fresh mind. आज हम जो हमारा chapter 22 कर ले थे जिसका नेम था Malnutrition and disease. उस chapter के हम कुछ word meaning discuss करेंगे. First word है हमारा disease. Disease हमने बिल्कुल starting में ही किया था chapter के नेम में. Disease इसको बोलते हम भिमारी. तो बिमारी क्या होगी है हमारी disease. जैसे हमने खासी होगी, जखाम होगया, बुखार होगया. तो ये क्या है हमारी सारी बिमारिया हैं. तो disease किसको बोलते हैं आप बिमारी को. Second आपका है Malnutrition. Malnutrition का मतलब मैंने पहले भी बताया था. या फिर आप इसको ऐसे रिलेट कर सकते हैं Malnutrition. Nutrition होता है जो पोषण मिलता है. और Mal का मतलब होगा कमी हो जाना. जब पोषण की कमी हो जाएगी तो हमें क्या हो जाएगा? कुपोषण. तो Malnutrition का मीनिंग आपके पास क्या हो जाएगा? कुपोषण. Third one is affected. Affected का मतलब होता है प्रभावित होना. किसी चीज से प्रभावित होना है या किसी चीज से ग्रसित होना. ठीक है? हमें जैसे अब हम बोलते हैं कि अगर हमें सास लेने में दिक्कत आ रिये तो उसे हमारा कौन ने affect होगा? का lungs effect होंगे ना क्योंकि lungs हमारे क्या करते हैं सास लेने में मदद करते हैं. तो affect का मतलब है कि हमारे lungs क्या हो रहे हैं? प्रभावित हो रहे हैं. Affected means प्रभावित. Fourth one is reduce. Reduce होता है कोई चीज कम हो जाना. ठीक है? जैसे कोई हमें ये बोले कि आपकी red blood cells reduce हो रहे हैं. मतलब आपकी red blood cells जो हैं वो धीरे धीरे करके क्या हो रहे हैं? कम हो रहे हैं. ठीक है? Fifth one is pale. Pale means होता है पीला या फीका पड़ जाना. जैसे मैंने बताया भी था पीलिया नेम के एक बिमारी होती है आपकी. जब पीलिया हो जाता है तो आपके body कैसी दिखनी शुरू हो जाती है? ये lowish दिखनी शुरू हो जाती है. और आप क्या बोलते हैं? ये फिर आपका face क्या फिका पड़ना शुरू हो जाता है. फिका फिका दिखना है. जो एक आपके face पे natural जो glow होता है वो नहीं दिखना है. तो इसका मतलब क्या हो गया? आपको पीलिया हो गया है. तो पेल का मतलब होगा पीला या फिर फिका-फिका मुझ जाया हुआ तो आपको ये 5 के 5 वर्ड मिनिम राइट भी करने है और लान भी करने है ओके थेंक्यू क्लास